nagpur के राजनगर में दिल दहला देने वाली घटना सामने आई है। कुआं सफाई के दौरान दो मजदूरों की दर्दनाक मौत हो गई। मौत दम घुटने के कारण हुई या करंट लगने से, यह अब तक साफ नहीं हो पाया है, जिससे परिसर में काफी खलबली मची हुई है।
nagpur के सदर स्थित एसबीआई कॉलोनी प्लॉट नंबर 15 राजनगर सदर निवासी डॉक्टर सुनील राव के घर के कुएं की सफाई का काम करने रविवार को किशोर उइके, शंकर उइके, अमन मरकाम और कोयल नामक मजदूर गए थे। मजदूरों ने कुएं की सफाई करने का काम किया। इस कुएं से चार मकानों में जलापूर्ति होती है, जिसमें आटले और सोनी परिवार का समावेश है। रविवार को सभी ने की सफाई करवाने का निर्णय लिया। इस दौरान शंकर उइके, अमन मरकाम और अन्य ने कुएं की सफाई का ठेका लिया। कुएं में पहले शंकर, अमन और किशोर ने काम किया। कुएं में जब कीचड़ बाहर निकाला तो तीनों कुएं से बाहर आ गए। बचा हुआ काम करने के लिए दोबारा अमन कुएं में उतरा। इस दौरान वह कुएं में बेहोश हो गया। कुछ देर तक जब उसकी कोई हलचल नहीं सुनाई दी तब शंकर उसे देखने के लिए कुएं के अंदर गया। वह भी अमन की तरह बेहोश हो गया। अमन और शंकर की कोई आवाज़ नहीं सुनाई दी तो कुएं के बाहर खड़े किशोर और कोयल परेशान हो गए। किशोर के ध्यान में आ गया कि शंकर और अमन कुएं के अंदर बेहोश हो गए हैं। उसने यह बात डॉक्टर राव को बताई। डॉक्टर राव दमकल विभाग को सूचित किया और दमकल विभाग ने शंकर और अमन को कुएं से बाहर निकाला। दोनों को बेहोशी की हालत में मेयो अस्पताल पहुंचाया गया, जहां प्राथमिक जांच के दौरान ही दोनों को मृत घोषित कर दिया गया। घटना के बारे में पता चलने पर सदर पुलिस घटनास्थल पर पहुंची। मृतक के परिजन भी घटनास्थल पर पहुंचे थे। उन्हें उस कुएं के पास जाने से पुलिस ने रोक दिया, जहां पर घटना हुई थी। पुलिस ने इस जगह पर किसी को भी जाने नहीं दिया। सदर के थानेदार गोकुल सूर्यवंशी के अनुसार मेयो अस्पताल के डॉक्टरों ने दोनों की मौत का कारण अभी तक नहीं बताया है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद उनकी मौत का कारण पता चल सकेगा। पुलिस इस एंगल में भी जांच कर रही है कि कुएं में लगी मोटर पंप का किसी ने बटन तो नहीं दबा दिया, जिससे करंट लगने पर दोनों मजदूरों की मौत हो गई। घटना के बारे में पता चलने पर मजदूरों का परिवार घटनास्थल पर पहुंचकर कुछ समय के लिए माहौल तनावपूर्ण हो गया। सदर पुलिस ने अतिरिक्त पुलिस बल बुला लिया था। सदर के थानेदार गोकुल सूर्यवंशी के अनुसार पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद ही इस बात का खुलासा होगा कि दोनों मजदूरों की मौत कैसे हुई। परिजनों ने आरोप लगाया है कि कुएं में लगी मोटर पंप ऑटोमेटिक शुरू कर दी गई, जिससे शंकर और अमन की मौत हो गई। दोनों मजदूरों को नहीं बताया गया कि कुएं में करंट आता है। उन्हें ये बात पहले बता दी जाती तो वे कुएं के अंदर क्यों उतरते, ये सवाल पूछा जा रहा है। INBCN NEWS के लिए अखिलेश भारद्वाज के साथ माहीन पठान की रिपोर्ट।